आज हम सिखेंगे संख्या पद्धति कोई भी नया टोपिक पढ़ने से पहले मेरा तरीता यह यह कि पहले हम थोड़े पिछा जो हमने पढ़ा उसको रिवाएंद दिदा है कल हमने पढ़ा था गातांक एवं करणी गातांक एवं करणी इससे समद्धे तो सवाल किये थे सरली करण कल यह दो टोपिक हमने पढ़े थे गातांक एवं करणी इन से समद्धे जो भी multiple choice question जो competition exam में पूछे गए हैं मैंने उनकी पीडिये बना के इस वीडियो में जादूँआ तो आप ज़्यादा से ज़्यादा इन पृष्णों को हल करें सरली करण और घातांक एवं करने से समद्धित इतने भी सवाल है उनको आप हल करें इनके अलावा आपको और भी कोई question पूछने हो इन से समद्धित जो आपकी समश्या हो उनसे मुझे comment करें इससे related समश्या हो को हम हल करेंगे तो यह topic था घातांक एवं करनी आप नया topic अभी जरूरी है तो लिखें अभी संक्या पदती है क्यां फिक्टी बोले यह English में बोले number system तो संक्या आपने कैसे बनाए रखी और उनकी पदती रेखते सबसे पहले प्राकृत संक्या सबसे बहले प्राकृत संक्याएं किसको पता है प्राकरत संख्याएं क्या होती है जैसा कि नाम से पता चल रहा है कि प्राकरत प्रकरती इसलिए जो इनका समुच्य होता है उसको एन्से लिखा जाता है प्राक्रस संख्या हैं तो प्राक्रस संख्या क्या होते हैं जो दैनिक जीवन में काम आता है जैसे मुझे गिनना है जैसे विद्यारतियों की संख्या गिननी है मुझे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, बारा विद्यारती बैठें, मैं ऐसे थोड़ी करना हूँ, जीरो, एक, दो, धाई, तीन, साड़ी, तीन, नहीं है, ऐसे, एक, दो, तीन, चार, पांच, यानि कि प्राकरिसम चे शुरू का शुरू एक से, फिर, दो, तीन, चार, पांच, छे, सो, दो, सो, अजार, अनन्त, अनन्त को इस तरह से लेते हैं, देखें, प्राकरिस संख्याएं, फिर हैं, पूर्ण संख्याएं, पूर्ण संख्याएं, पूर्ण संख्याएं, जब हम प्राकरिस संख्याओं में सुन्ने को भी एड़ गर दें, सुन्ने को भी जोड दें, यानि कि इस समुच्या में हमने सुन्ने को भी जोड दिया, तो क्या बन जाता है, पूर्ण संख्याएं, पूर्ण संख्याएं, जीरो से शुरू दती है, जीरो, एक, दो, टीम, चार, पांच, छे, साथ, ऐसे अनंत तब तो इसमें कई बार क्या सकते हैं सकते कसंद पूछ लेते हैं निम्न में से कौन से सकते हैं क्या सभी प्राकरत संख्याएं, पौन संख्याएं होती है बिल्कुर मोती है u projectite किया सभी पूर्ट संख्या इंब होती है तो मस्कथंं करें इसके जीरो पॉन तो है लेकिन प्राकर संख्या है इसके बाद है पूर्णांग क्या होता है इंग्रिश में और संख्यां को बोलते हैं और पूर्णांग को इंटीजर इंटीजर बोलते हैं को नांग क्या होता है अगर इसमें हम यह तो हमने क्या लिए को संख्या है इसमें माइनस याकमाइद संख्याई भी ले लें माइनस एक माइनस दो माइनस तीन ऐसे माइनस में भी अनन्द तर help यानिकि नमबर सिस्टम में 0 में 0 से अगर 9 साइड देखें तब तो दनात्मकter में संह क्या रहा है और हुआ रहती रहती है 1 x 1 से बड़ी 2 x 2 3 3 से बड़ी 5 से बड़ी 20 से बड़ी कि माइनस एक स से चोटा माइनस से चोटा माइनस तीन इस तरह से प्राक्रस चंक्राइब वूंड संख्या और पुण आंक किया सभी वुद्धी प्राक्रशड़ांगयों हुते हैं किया सभी प्राक्र वूद्धी हैं किया तो सभी प्राक्रिय संख्या रेंखस बोलता है कि इसक Misare इंकिया जवाब होंगे आप लीख के ने जवाप देगे किस तरहिस संबस्चित इस बोगे इसके बाद है परिमय संक्या परीमेश संक्याई है परिमत्यों को पता है परिमेश संक्याई क्या होती हो परिवे संख्या वे संख्याएं जिन्हें हम P बटे Q के रूप में व्यक्त कर सकते हैं P और Q क्या है P वे Q क्या है कोई पूर्णांग क्या है कोई भी पूर्णांग यानि कि प्लस दनात्मक भी हो सकता है और Q का मान जीरो ना हो Q का मान जीरो नहीं होना चाहिए यानि कि जब हम लिखते हैं तीर मटे जीरो पटे में जीरो नहीं होना चाहिए इसका आतारण अबाद में बताऊंगा कि इस तरह की संख्याएं को किस तरह से लिखते हैं जिसके बाद है एपरी में संख्याएं एपरी में संख्याएं अब जो संख्याएं बतली जो परी में नहीं है वो क्या होगी एपरी में जो संख्या परी में नहीं है मैंने मेरे हाथ पे एक संख्या लिख रखिये अब मैं कहूं कि ये परी में नहीं है इसका मतलब वो क्या आपरी में, मैंने तो मेरे हाथ में जो संख्या लिक रखी है, वो या तो परी में है, या रख परी में, तो जो संख्या परी में नहीं है, वो सारी क्या होती है, आपरी में, यानि कि जिने पी बटे क्यू के रूप में व्यक्त नहीं किया जा सकता, वो क्या होती है, आपरी मे संख्याएं कि से बार आता है काल्पनिक संख्या जो कि हम आगे के कस्याओं में अग्षी तक कामाथि इसको क्या उंक होच नहीं कोश्या नहीं तरह collect प Carroll कम के संख्याइ आप समय कुझर कर मैं ज़रूर बताऊं तो आप वीडियो को यही पोज करें और इतना नौट करें फिर मैं इससे संबनते तागी आपको कुछ प्रश्न लिखता हूँ इसके आगे इन संक्यया की इस बोलेंगे किसी का जवाब होगा वे शंख्याएं जिसमें खुद का ही भाग जाता है या एक का और खुद का ही भाग जाता है पिलकुल यह समझने के लिए अच्छा है कि वे संख्याएं जिनमें खुद का ही या एक का ही भाग जाता है इसके अलावा वो किसी से भी विवाजित नहीं होती है वो क्या होती है वाज़े संख्या तेकिन अगर इसके परिवास्या लिए नहीं होता इसे नहीं लिए परिवास्या क्या लिखोगे वे संख्याएं जिनके केवल और केवल और केवल तो ही गुननखंड हों केवल और केवल दो ही गुननखंड हो वे क्या होती है अभाज्य संख्या ना तो दो से कम हो ना दो से जादा हो यानि कि केवल और केवल दो ही गुननखंड हो जैसे अब एक है एक एक अभाज्य संख्या नहीं है अभाज्य संख्या नहीं है यह हमेशा याद रखना यह सत्यय सत्यय कसंद पूत लिया जाता है अभाज्य संख्या नहीं है क्यों नहीं है इसका कारण अब आपको पता लग गया होगा एक अभाज्य संख्या क्यों नहीं है कोहीं वाल उते के हैं किसे कहते है कि मुन खंड के हमें क्यों खरें किरिया कि इसके दो गुनांखंड में रेक तो हो गया, दूसरा नहीं बन गदे तो इसके एलावा एक, तो खाप लिवाज है नहीं है तो यानिकी सबसे च्छोटी quickest क्या हुँती है सन्दूर्ट सबसे च्छोटी ङवाजह संख्या डौ यह लिचा लिखऊ कि दो और यंदा साथ तीन एक गुणा तीन है तीन गुणा एक और एक और तीन के लावफ इसके पाढ़े ना सही नहीं चार नहीं है क्योंकि चार तो सम शंख्या है 5 साथ ग्यारा तेरा इस तरह से आप सुहां आगे तक इसको लिखोगे दोसों तक मुझे लिखके बताओगे और गिन के बताओगे कि एक से लेके दोसों के बीच में कितनी यह भाज्य संख्याएं हैं यह आप एक फ्रश्म करोगे एक से दोसों के बीच एक से दोसों के बीच कितनी वाज्य संख्याएं हैं एक से दोस्तों के बीच में कितनी वाज्य संख्याएं हुती हैं यह आप मुझे अबी करके बताओ कितनी है बदाओ जा अहां है अन्वी आपके सवाल किया होगा कितनी कमेंट में देखु हूँ किस किसी कमेंट आते हैं एक कि और एक विसमसंख्या समसंख्या क्या होती है जो दो से पूरा-पूरा विभाजित होती है वो समसंख्या होती है दो से पूर्णत है विभाजित यानि कि जो दो के पाड़े में आती है या दो से पूरा-पूरा भाग जाती है शेश्पल सुनने आता है वो क्या होती है समसंख और विश्म संख्या एंगी हम से नहीं कुछ शे पल एक है कई हम प्राकरत संक्षा संक्या हैं प्राकरत विश्म संक्या है अब सम्झ रिणात्मत भी हो सकती है, जैसे माइनस दो, माइनस चार, माइनस है, वैसे दो, जार, छे, आर्ड, दस, अनन्त तक, विश्वम संख्याएं, एक, तीन, पाँच, साथ, अनन्त तक, इस तरह से, योग ए सम्ख्याएं और विश्वम संख्याएं, इसके बाद, अभ एक होता है जिसमें दो ऐसी संख्या है जिसमें महतम समावर तक दोनों का एक आए दोनों में महतम यानि कि कॉमन एक आए ऐसी संख्या है ए सहे भाजय संख्याएं के रहती है ए सहे भाजय संख्याएं ए सहे भाजय संख्याएं एंगलिश में बोलते हैं को प्राइम नंबर ऐसी दो संख्याएं ऐसी दो संख्याएं कितनी दो संख्याएं जिनका मैसेप महतम समावर तक जिनका मैसेप एक होता है यह जैसे आठ और पंदा जिस पर कुछ कोमन नहीं है कहने हों दिए जो संख्या है उन पर कोमन के आना थी एक आना थी मैसापका मुद्बत देख कोमन ही आ सकता तो यह दोनों क्या आ हैं ऐसा है वाजय संख्या हैं ये को प्राइम नंबर्स है जैसे साथ और नो तो वैसे करें यांद रखना है कि दो दो लगातार संख्या होती है लगातार यान की क्रम से क्रमागत संख्या होती है उनका मैसे पर एक होता है इसके बाद है इसके बाद है नोट करो इसके बाद है अगला टॉपिक हम पढ़ते हैं जैसे है सभाजय संख्या है जिन में खेवल खुद का ही भाग जाता है जो खुद से और एक के अलावा अन्य किसी संख्या से भाग होती है जो स्वें वे एक के अलावा अन्य संख्याओं से भी विभाजित हो अन्य संख्याओं से भी विभाजित होती है यह सब क्या क्या लाती है बाज्य संख्या यह उसका उपोजित होता है इनको बोलते हैं इसे भी विभाजित होती है जैसे नौन इतीन से भाग होती है छै इस तरह से गाण तो किन संख्याओं का में ज्यान होगा तब ही हम आगे की इंगनित को सीख सकते हैं तो आप वीडियो को पोज़ करके पहले यहां तक इसको अच्छे से कंटेस्ट करें इसके बाद हम आगे पढ़ेंगे देखो यह सवाल है दो अंकों की संख्या के अंकों का योगाठ है त